इस वीडियो में हम जानेंगे टट्या स्थल के बारे में जो श्री विरंदावन धाम में है और करेंगे वहां के दरुशन यह स्थान सिलरंग जी मंदिर के दहिने हाथ यमना को जाने वाली पक्की सदक के आखिर में यह रमणिय टट्या स्थान है यह एक विशाल भुखर्ण में फैला हुआ है इस स्थान पर कोई भी दिवार या पत्त्रों की घेरावन्दी नहीं है यह केवल बास की खपच्या या टट्या से बना हुआ है इसलिए इस स्थान का नाम टट्या स्थान पड़ा संगी सिरोमनी स्वामी स्री हरदाज जी महराज की ये तपोस्थली है यह एक ऐसा स्थान है जहांके हर व्रिक्ष और पत्तों में भगतों ने राधा कृष्ण भगवान की अनुभूति की है संतों की किरपा से राधा नाम पत्ती पर उबरा हुआ यहां देखा जा सकता है स्वामी स्री हरिदाज जी की सिश्य परंप्रा के साथ में आचारे स्री ललित किशोरी जी ने इस भूमी को अपना भजन स्थली भी बनाया था उनकी शिश्य महंत श्री ललित मोहंदाज जी ने इस स्थान पर ठाकुर श्री मोहनी विहर जी को प्रतिश्ठित किया था और इस स्थान के चारो और बास की टट्या लगाई थी तबी से यहां की सेवा पूजा अधिकारी विरत सादू ही चले आ रहे हैं उनकी वेश भूशा भी विशेश है इस स्थान पर श्री मोहनी विहर जी का बिग्रह भी प्रतिश्ठित है अब जानते ही इस मंदर के नियम के बारे में ऐसा सुना जाता है कि ललित मोहनी जी के समय से इस स्थान का नियम ये था कि जो भी आटा, दाल, घी, दूद, भेट में आते उसे उसी दिहीं ठाकुर जी को भोग लाकर सेवा में लगाया जाता था संधा के समय के बाद सब के बरतन खाली करके धो मांज के उल्टे करके रख दिये जाते हैं यहाँ पर कभी भी अन समगड़ी की कमी नहीं रहती थी यहाँ के महंत अपने इस्तान से बाहर कभी नहीं जाते स्वामी हरदाजी के अभिरभाव दिवस स्री राधा अश्टमी के दिन यहाँ भक्तों का विशाल भीड़ लगता है स्री स्वामी हरदाजी के कड़वा और दंड के उस दिन सब को दर्शन लाब होते हैं उस दिन विशेश प्रकार की स्वादिष्ट अरवी का भोग लगता है और बाटा जाता है जो दही और घी में विशेश प्रक्रिया से त्यार किया जाता है यहाँ का अरवी प्रसाद बहुत ही प्रसिद्ध है इस स्थान पर आज तक लाइट का कोई connection नहीं है यहां के जो महन्त होते हैं वह यहां के चार दिवारी के अंदर ही रहते हैं वह इस स्थान से बाहर नहीं जातें यहां के महन्त किसी सभा में किसी उत्सम में या किसी भंडार में कहीं भी नहीं जातें यह स्थान यमना के किनारे बसा हुआ है यहां के साधु लोग भगवान क की पूजा पाट करते हैं भजन किरतन करते हैं और सदाचार से रहते हैं इस स्थान के बिलकुल बगल में परिकर्मा मार गया है और सामने यम्ना निदी पहती हैं इस स्थान पर बहुत ही शांती है यहां की पेडों और पत्तों पर श्री राधा नाम और भगवान की बहुत से सरूपों की दर्शन होते हैं ये बहुत ही सुन्दर और दिविस्तान है कभी भी आप ब्रिंदा बन जाए तो इस इस्तान का दर्शन चरूर करें तो आज के लिए बस इतना ही जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तब तक आप खुश रहें आनंद में रहें भगवान का भजन करते रहें जो ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक चरूर करें आगे से आगे शेर करें आपका कोई भी सुझाओ हो तो हमें नीचे कॉमेंट बोक्स में कॉमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें